अगते बच्चो आप सभी का अपनी यूटूब चैनल गौतम के ग्यान पर और आज जो हम बात करेंगे कि हम रजिस्ट्रेशन कैसे करें थर्ड समेस्टर के लिए तो उसका पूरा प्रोसीजर आपको बताया जाएगा कि हमें रजिस्ट्रेशन कैसे करना है Step by Step आपको पूरी जानकारी दी जाएगी सबसे पहले बच्चो आपको क्या करना होगा तो जितने बच्चे First Year से Second Year में आए हैं और उनका Most Welcome है यदि आप सभी इस वीडियो चैनल से पहली वार जूड़े हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और हमारे एक मोटिव है हम उसको आ लिएगा इस तरीके से देन उसके बाद आपको क्या करना है बच्चो आप जैसे ही लोगिन कीजिए इस तरीके से बच्चो पेज ओपन होकर आएगा आपका तो आपको क्या करना है सबसे नीचे ड्रैक करके जाना है और यहां पर एक options आ रहा है आपको यहां पर क्लिक करना है ठीक है ना online examination form for semester third semester के लिए undergraduate 2020 और 21 के लिए तो आपको क्या करना यहां पर click करेंगे हम तो यह page हमारा इस तरीके से open होकर आएगा और open होने के बाद बच्चों आपको क्या करना है यहां पर हमें roll number डालना है जो कि हमें जो roll number पता है ठीक है ना तो वो हम roll number डालेंगे तो बच्चों जैसे ही आप roll number डालेगे इस तरीके से page open होकर आएगा आपका तो आपको करना क्या है बच्चों इस page में demand letter आपको साफ साफ लिख रखा है इसमें बोल रखा है demand letter semester examination form तो आपको जो semester में यह जो दो था यह सारे program दे रखे तो इस तरीके से तो आप यह जह यहां पर बच्चे का नाम है आप इस तरीके से देख सकते हैं तो यह तो आप हम आगे बढ़ते हैं इसी में तो आपको यहां पर करना क्या है आपको यहां पर subject choose करने है एक तो सबसे पहले बच्चों यहां पर language course आप जो भी लेना चाहते है language paper paper one में और skill enhancement जो आपका course है कोई सब भी select कर सकते हैं discipline जो आपको लेना है जिससे पढ़ना है political science हिंदी हो गया history हो गया इस तरीके से आप ले सकते हैं तो चारो subject के लिए आपके बास options है और यदि आप इस में से अगर कुछ भी put up करेंगे तो वो आपको खुदी मिल जाएगा want to improvement अगर यहां पर एक option और दिया गया बच्चों यदि आप इस paper में improvement देना चाहते हैं यदि जिस बच्चे की paper में back है कम number है यदि देना चाहते हैं तो वो दे सकते हैं ठीके न बच्चों तो आपने देखा इस तरीके से यह जो language course था और इसके लिए enhancement का था बाकि दू discipline course थे ठीके न तो इस तरीके से आपको बच्चों यहां भी form fill up करना है ठीके न तो सभी ब बच्चों को यह वीडियो समझ में आई होगी और हमें किस तरीके से हमें fill करना है form वो पूरी मददगार रही होगी बच्चों के लिए तो जितने बच्चे हैं जाज़ादा registration करें और process करें form को fill up करने में ठीके न तो यदि यह वीडियो आप सभी को पसंद आई तो like, share, comment जरूर करें बच्चों और bell icon को दवाना ना भूले, thank you so much बच्चों